अभी तक हमने वन से लेकर नाइन तक abacus रॉड्स में काउंटिंग सीखा था। तो चलिए एक बार रिकॉल किया जाए उसे कैसे हम करते हैं और फिर हम उस चीजों को आगे और लेकर जाएंगे। तो चलिए देखते हैं टीचर abacus में। देखिए, अगर हमें इस पर वन दिखाना होगा तो देखिए वन दिखाने के लिए क्या करेंगे, ये हमारा वंस रॉड है, हमेशा याद रखिएगा यूनिट पॉइंट से हम लोग काम करते हैं, ठीक है। तो हमें अगर वन दिखाना होगा तो ये क्या करेंगे, वन, ठीक है। अगर हमें टू दिखाना होगा तो क्या करेंगे, टू। अगर हमें थ्री दिखाना होगा तो क्या करेंगे, थ्री। अगर हमें फोर दिखाना होगा तो क्या करेंगे, फोर, ठीक है। मैं इसे डाउन कर देता हूं। अभी ये कितना हो गया, जीरो। अगर मुझे फाइव दिखाना होगा तो क्या करेंगे, फाइव। अगर मुझे सिक्स दिखाना होगा तो सिक्स। अगर मुझे सेवन दिखाना होगा तो, अगर एट दिखाना हो तो ये एट। अगर नाइन दिखाना होगा तो ये नाइन, ठीक है। हमने यहां तक प्रैक्टिस किया था और आशा करता हूं आपके बच्चे भी, आपके स्टूडेंट्स जो हैं, यहां तक आपने अच्छे से प्रैक्टिस कराया होगा। तो चलिए फिर इससे हम आगे बढ़ते हैं, ठीक है। मैं इसे डाउन कर लेता हूं, ठीक है। अभी ये बीम पर कुछ भी नहीं है तो क्या होगा, जीरो। चलिए अब नाइन से आगे जब हमें टेन करना होगा, ये चीज मैंने आपको पहले ही बताया था, ये वंस रॉड था, ये टेंस रॉड था, तो हमें टेन बनाना होगा तो क्या करेंगे, ये वन और ये कुछ भी नहीं तो क्या होता है, जीरो। तो वन और ये जीरो, टेन हो गया, ठीक है, टेन। अगर इसे मैं अप करता हूं तो ये वन और वन टू नहीं होगा, ये गलत है। वन और वन क्या हो जाएगा, इलेवन। ये टू और ये टू कितना हो जाएगा, ट्वेंटी टू। ये थ्री और ये थ्री कितना हो जाएगा, थर्टी थ्री। Very good. ये फोर और ये फोर कितना हो जाएगा, फोर्टी फोर। मैं इसे डाउन कर लेता हूं, ठीक है। ये फाइव और ये जीरो कितना हो गया, फिफ्टी। कितना हो गया, फिफ्टी, ठीक है। फाइव और ये जीरो, फिफ्टी। अगर फिफ्टी फाइव करना होगा तो फाइव और ये फाइव, फिफ्टी फाइव, ठीक है। ये सिक्स और ये सिक्स, सिक्सटी सिक्स, ठीक है। ये सेवन, ये सेवन, सेवेंटी सेवन। ये एट और ये एट, एटी एट। ये नाइन और ये नाइन, नाइनटी नाइन। क्लियर? मैं इसे अब डाउन कर देता हूं, ओके।
और इसे अप कर देता हूँ। अब देखिए ये वंस था, ये टेंस था, ये हंड्रेड। अब मुझे हंड्रेड करना होगा तो क्या करूँगा मैं, ये वन बिट्स को अप किया, वन ज़ीरो ज़ीरो हंड्रेड, ठीक है, हंड्रेड हो गया। टू हंड्रेड करने के लिए ये up, two hundred, one two two zero zero two hundred. Three hundred के लिए ये up, one two three zero zero three hundred, clear. Four hundred के लिए ये up, one two three four zero zero four hundred, clear. फिर हमें अगर फाइव हंड्रेड करना हो तो क्या करेंगे, ये डाउन, ये down, five zero zero five hundred, ठीक है। अगर सिक्स हंड्रेड करना होगा तो फाइव और six, six zero zero six hundred, clear. चलिए अब मुझे सेवन हंड्रेड करना होगा तो क्या करेंगे, five six seven zero zero seven hundred, clear. अगर मुझे एट हंड्रेड करना होगा तो ये अप कर दिए, five six seven eight zero zero eight hundred, ठीक है। यहां से मैंने और एक खींच दिया, कितना हो गया nine hundred, five six seven eight nine zero zero nine hundred, ठीक है, क्लियर। अब मैं इसे डाउन कर देता हूं, इसे अब ये जीरो हो गया। हमने पहले ही देखा था ये वंस रॉड, ये टेंस रॉड, ये हंड्रेड रॉड और ये थाउजेंड रॉड्स। तो हमें थाउजेंड करना होगा तो ये वन अप, ठीक है, तो one zero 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 one thousand, ठीक है। टू थाउजेंड करना होगा तो ये two thousand, one two zero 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 two thousand, ठीक है। यहां से फिर ये थ्री किए तो one two three zero zero zero, ये थ्री थाउजेंड। अगर फोर थाउजेंड करना होगा तो ये up, one two three four zero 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 four thousand, ठीक है। तो इसी प्रकार इसमें कैलकुलेशंस होते जाएंगे। और अब आप बच्चों को क्या करेंगे, स्टूडेंट्स को वन से लेकर हंड्रेड तक अच्छे से प्रैक्टिस कराइए, ठीक है। तो मिलते हैं अगले सेशन में।